Welcome to target Sarkari Naukri, मैं हूं इरशाद अली। इस वीडियो लेसन में हम सीरीज पर जो भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको सॉल्व करेंगे। मतलब ये कि कोई सीरीज आपको दे रखी होगी three plus four plus five plus six plus seven plus मान लीजिए हंड्रेड तक, बोलेगा इनका सम कीजिए क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन जो फ्रेम होते हैं वो सब डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे आप, बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसी टाइप पर घुमा घुमा के जो भी क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं सारे डिस्कस करेंगे यहाँ पर। और बाकी शेयर भी कर दीजिएगा। अनअकैडमी लर्निंग ऐप से भी आप हमारे कोर्सेज से स्टडी कर सकते हैं, कोर्सेज के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, या फिर आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप में सर्च करेंगे इरशाद अली तो भी आप हमारे कोर्सेज पर सीधे पहुंच जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और डिस्कस करते हैं। प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं हम डिस्कस कर चुके हैं पहले ही, जब हमने ये maths का कोर्स शुरू किया था। तो प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, जो काउंटिंग नंबर्स होते हैं, counting numbers are called as प्राकृतिक संख्याएं या फिर नेचुरल नंबर्स, ठीक। तो one two three four five six seven eight, मतलब वन से स्टार्ट होती है प्राकृतिक संख्याएं, जस्ट वन ऐड करते जाएंगे तो नेक्स्ट प्राकृतिक संख्या में मिलती चली जाएगी। तो ये कहाँ तक है, इनफाइनाइट तक, ये खत्म नहीं होती, चलती ही चली जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी नंबर हो सकता है, आठ के बाद नौ दस ग्यारह बारह, तो एक नंबर मान लीजिए एन है, ये एन नंबर कुछ भी हो सकता है, मान लीजिए दसवां नंबर भी हो सकता है, ग्यारहवां भी, बारहवां भी। एन नंबर उसको कहेंगे जहां पर ये सीरीज स्टॉप हो रही होगी, मतलब यहाँ रोक दी गई होगी, आपको एग्जाम में क्वेश्चन दिया गया होगा उसके लिए, ठीक है। तो हमको जो है उसका सम निकालने के लिए आता है कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा, यानी sum of first n natural numbers, sum of first n natural numbers का फॉर्मूला आपको याद रखना है, n into n plus one by two, ठीक है। एन का मतलब हो गया जो लास्ट टर्म मिलेगा आपको, जो सीरीज दी गई होगी, मान लिया कोई सीरीज है one plus two plus three plus four plus, ऐसे करते चले गए वन वन के डिफरेंसेस पे ऐड कर दी हुई है सीरीज, और मान लीजिए हंड्रेड दिया है, तो आपको एन की जगह हंड्रेड रखना होगा, ठीक है। हंड्रेड यहाँ पुट करेंगे और एन प्लस वन, ठीक है, एन प्लस का मतलब होता है एन से अगला टर्म, ठीक है, उसमें एक जोड़ी तो अगला ही टर्म मिल जाएगा ना हमें। तो n plus one divide by two, half कर देंगे उस चीज़ का। तो पहला सवाल डिस्कस करते हैं, प्रथम पच्चीस प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा, यानी sum of first twenty five natural numbers. आपको सीधे पूछ लिया उसने, कोई सीरीज बनाकर नहीं दी, ठीक है, इस तरह से शो करके नहीं दिया, आपको खुद से भी समझना होगा कि पूछ रहा है, ठीक है। ये चलते गए चलते गए और ये ट्वेंटी फाइव तक आ गए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये वन से लेके, अगर ये बोल रहा है प्रथम पच्चीस प्राकृतिक संख्याओं का योग, प्रथम पच्चीस प्राकृतिक संख्याएं तो वन से लेके शुरू होंगी और पच्चीस तक जाएंगी, ठीक है। तो लास्ट टर्म हमको क्या मिल गया, जो एन हमें क्या मिलेगा यहाँ पर, एन क्या होगा, लास्ट टर्म, तो यहाँ पर पच्चीस है, ठीक। तो यहाँ पच्चीस पुट कर देंगे इस फॉर्मूले में यहाँ, और यहाँ एन की जगह रखेंगे पच्चीस प्लस वन, ठीक है, डिवाइड बाई टू। अब पच्चीस पच्चीस और एक हो गया छब्बीस, डिवाइड बाई टू वैसे ही है, ठीक। तो कितना हो गया, जब आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तेरह बार डिवाइड हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस होते हैं, ठीक। और तेरह और पैंसठ, तेरह और पच्चीस की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो जाएगा तीन सौ तीन सौ पच्चीस हो जाएगा, ना कि तीन सौ छब्बीस, ठीक है। इसको करेक्ट कर लेंगे, इस छः की जगह पाँच बना लेंगे आप, ठीक है, तीन सौ पच्चीस आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, नेक्स्ट सवाल थोड़ा सा और हिम्मत बढ़ाएंगे और आगे तक के टर्म्स को सम करेंगे। तो प्रथम पचास, प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात करना है, sum of first fifty natural numbers. English में इस तरह पूछा जाएगा कि find out the sum of first fifty natural numbers. तो जहां पर आपने ये पच्चीस लिया था, अब ये टर्म आपके वन से लेके शुरू तो होगी ये सीरीज, ठीक है, चलती जाएगी चलती जाएगी और पचास नंबर तक रुक जाएगी, फिफ्टी तक। तो एन की वैल्यू क्या होगी, फिफ्टी। फिफ्टी पुट करिए यहाँ, और यहाँ फिफ्टी प्लस वन हो गया फिफ्टी वन। इसे जब कैंसिल आउट करेंगे पच्चीस, तो पच्चीस और इक्यावन की मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मेथड अपनाइए, ठीक है, कैलकुलेशन आप अपने आप कर लीजिएगा, मेथड समझ लीजिए बस क्या हो रहा है इसमें। अगला देखिए, प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं का योग। थोड़ा सा और आगे बढ़ गए हम, ठीक है, उसी फॉर्मूले में अब उसी सीरीज को सौ तक आप कैसे करेंगे, hundred into hundred plus one, ठीक है, ये रखिए पचास आएगा इसका, और पचास की मल्टीप्लाई एक सौ एक से होगी तो पचास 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 इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रथम चवालीस प्राकृतिक संख्याओं का योग, सेम वही है, ठीक है, मैंने तरह तरह की प्रॉब्लम्स आपको दे दी हैं, एक ही जैसी हैं, बट अभी हम शिफ्ट करते हैं, ठीक है। अब करते हैं हम sum of first even natural numbers, प्रथम सम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल क्या होगा, ठीक। प्रथम सम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल का फॉर्मूला होता है, जो भी हमने रिसेंट पीछे फॉर्मूला पढ़ा था एक, n into n plus one by two, ये फॉर्मूला था, क्या है ये था sum of n natural numbers का फॉर्मूला, ठीक है, sum of n natural number. अब पूछ रहा है sum of first even natural numbers, ठीक है। तो इवन में जब हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे तो इसमें दो यूज नहीं करेंगे, दो हटा देंगे, वही वाला फॉर्मूला याद, बस एक फॉर्मूला याद रखिए, उसी से सारी चीज करनी है आपने। इसमें ये दो हटा देंगे नीचे वाला n into n plus one का जो फॉर्मूला होगा वो प्रथम सम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल। अगर क्वेश्चन में आपको ये ना भी लिख कर दे, ठीक है, ये तब भी चलेगा, ठीक है, प्राकृतिक अगर ना दे, ठीक है, प्रथम सम संख्याओं का योगफल इस तरह से दे दे, ठीक है। तो जैसे ये है, सम संख्याएं कौन सी होती है, सम संख्या वो, वो संख्या होती है जो से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाती हैं, दो से पूरी पूरी विभाजित होती हैं, हो जाती हैं। जैसे दो चार छः आठ दस, ये क्या है, दो दो चार छः दो आठ दस प्लस दस बारह चौदह पंद्रह, एन, एन तक गई है, लास्ट टर्म इनका एन है, तो इनका सम क्या होगा। अब यहाँ सिर्फ, सिर्फ सम, अच्छा एक जो सम का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो सम माने होता है योग, और ये ठीक है, और ये हिंदी में सम है, ठीक है, सम संख्याएं समझिए। तो मैं अभी यहाँ को एक को बोलूँगा योग, ठीक, एक को बोलूँगा सम संख्या, ठीक है। तो ये सारी सम संख्याएं हैं, ठीक है, इवन नंबर्स हैं, ठीक। इवन नंबर का सम आपको करना है तो इस फॉर्मूले से करेंगे, यानी जो पिछला अभी फॉर्मूला पढ़ा उसमें से डिवाइड में से दो हटा दीजिए। चलिए करिए इसको, देखो कैसे करेंगे हम लोग। तो प्रथम पच्चीस सम संख्याओं का योग निकालो। अब देखो इसको समझो, प्रथम पच्चीस सम संख्याएं, प्रथम पच्चीस सम संख्याएं का क्या मतलब होगा, सम संख्याएं टू से शुरू होंगी, इवन नंबर्स, ठीक है, two six four eight ten plus कहाँ तक गए फिर आ, दस, फिर बारह, फिर चौदह, फिर ऐसे ही करते करते आगे तक जाएँगे, है ना। तो इसमें पच्चीस कहाँ तक होंगी, ये अब जो है जो आपका फिफ्टी है ना, फिफ्टी से आगे तक जाएँगी ये नंबर्स, फिफ्टी प्लस फिफ्टी टू, ठीक है, इस तरह से भी आगे बढ़ेंगी, ठीक। तो ये जो है आपको जो है प्रथम जो शुरुआत की ही पच्चीस इवन नंबर्स हैं उनको देखना है कौन कौन से हैं और उनको ऐड करना है। तो डायरेक्टली आप फॉर्मूले में डालो इन चीज़ों को, पच्चीस इंटू पच्चीस प्लस वन यानी ये हो गया छः सौ पचास, ठीक है। दूसरा प्रथम पचपन सम संख्याओं का योग, सेम फॉर्मूला है, पुट कर दीजिए इसमें, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। प्रथम चौवालीस सम संख्याओं का योग, ठीक, चौवालीस इंटू पैंतालीस, अब डायरेक्टली कर दिया हम यहाँ से, चौवालीस ये रखा और नेक्स्ट टर्म जो है एन प्लस वन मतलब चौवालीस और एक पैंतालीस, ठीक है, अभी भी यही आएगा। चलिए थोड़ा सा और चेंज करेंगे अभी वैसे। तो प्रथम इक्यावन सम संख्या का योग, प्रथम देखिए इसको ऐसे निकालेंगे और विषम संख्याओं पर भी देख लेते हैं, ठीक है, विषम संख्याओं को देख लीजिए पहले, ये तो हो गया सम संख्या वाला। अब देखिए sum of first odd natural numbers, ये तो इस तरह से पूछेगा, या फिर प्रथम विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग, या फिर अगर नेचुरल यहाँ ना दे तब भी चलेगा, ठीक। तो प्रथम दस विषम संख्याओं का योगफल आपको बताना है कितना होगा। देखिए प्रथम दस विषम संख्याओं का योगफल को आपको निकालना है, तो फॉर्मूला आपके पास ये रहेगा एन स्क्वायर से। तो प्रथम दस विषम संख्या कौन सी होंगी, जैसे नेचुरल नंबर्स हुए हैं अभी, तो one three five seven nine, ठीक है, इलेवन, ये क्या है, ये शुरुआत की विषम संख्याएँ हैं। तो प्रथम दस कौन कौन सी होंगी, one three five seven nine sorry thirteen, thirteen के बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन के बाद सेवनटीन, कितनी होंगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सेवनटीन के बाद नाइनटीन और ये दस। तो यहाँ तक जितने भी नंबर्स हो गए, ये जो भी मैंने लिखे हैं, ये हो गए आपके क्या, अभी जो लिखे थे ये हो गए आपके प्रथम दस विषम संख्याएँ, प्रथम दस ऑड नंबर, विषम संख्या बोलते हैं ऑड नंबर, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, इसको भूल जाइए अभी, ठीक। तो आप कहाँ तक प्रथम दस विषम संख्याओं का योगफल के लिए आपको करना है एन स्क्वायर, तो जो ये दस दिया हुआ है इसी को जो है एन मानेंगे और एन स्क्वायर कर देंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा सो। आप उन सबको ऐड कर लीजिए जो भी मैंने नंबर्स लिखे हैं, या खुद चेक कर लीजिएगा, हंड्रेड ही आएगा सम, ठीक है, कैलकुलेटर में डाल दीजिए उनको। प्रथम दस विषम संख्या को योगफल, इस सवाल में इस सवाल में क्या डिफरेंस है आप बताइए जरा, ठीक, दोनों ले लिए मैंने ताकि आप कंफ्यूज ना हो। प्रथम दस तक, यहाँ बोला प्रथम दस, प्रथम दस one three five seven eleven, sorry one three five seven nine eleven thirteen fifteen seventeen nineteen, ये हो गए प्रथम दस विषम संख्याएँ, ठीक है। अब है प्रथम दस तक, प्रथम दस तक का मतलब क्या होगा, one three five seven nine eleven, तो दस तो इनके बीच में आ गया, ठीक है, तो यहाँ से आगे नहीं बढ़ना है, तो दस तक कितनी पड़ रही हैं, एक तीन पाँच सात, दो दो, चार, एक, पाँच। तो पाँच विषम संख्याएँ आ रही हैं, ठीक है? तो ये नंबर हमें कैसे पता लगेगा? जो इस अगर तक बूझे ना दस तक तो आप क्या करेंगे? इसको दो से डिवाइड करेंगे पहले तो ठीक है? तो दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया? पाँच। तो यानी पाँच विषम संख्याएँ थी यहाँ तक तो पाँच का स्क्वायर करोगे तो आप पच्चीस आएगा। यही इनका सम होगा। आप जो नंबर्स मैंने अभी राइट किए थे उनको आप इनको ऐड करके देख लो, पच्चीस ही आएगा आंसर। ठीक, आगे बढ़िए। एक क्वेश्चन ये था, प्रथम प्रथम इक्यावन विषम संख्याओं का योग। इक्यावन का स्क्वायर कर दीजिए डायरेक्टली आंसर। ठीक, आगे देखिए, प्रथम प्रथम बीस विषम संख्याओं का योग। प्रथम बीस विषम संख्याओं का मतलब वही हो गया, plus one plus three plus five plus seven plus nine, ठीक है, ऐसे ही बढ़ते चले गए। ये कहाँ तक है? शुरुआत में बीस देख लीजिए कहाँ तक होंगे, कहाँ पर हो जाएंगे बीस नंबर, एक दो तीन चार, इस तरह से आपको काउंट करने हैं। तो प्रथम बीस विषम संख्या है तो उनको डायरेक्टली आप बीस स्क्वायर से निकाल सकते हैं, ठीक है, यानी एन का स्क्वायर तो चार सौ हो जाएगा। प्रथम बीस तक, बात आती है बीस तक वाली, इस तक में जब आप जब बोलेगा बीस तक टिल ट्वेंटी, ठीक, तो find out the sum of n n odd natural number, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, इस बीस को आप दो से डिवाइड करेंगे, ठीक, जब कितना आएगा दस, तो दस का स्क्वायर आप निकालेंगे कितना आएगा सौ आंसर, ठीक है, करके देख लीजिएगा वही आएगा। प्रथम पचास तक, अब बोला है पचास तक, पचास तक विषम संख्याओं का योग, पचास जहां तक बोलेगा टिल बोलेगा, उसमें आप जो है डिवाइड करेंगे दो से, आधे नंबर्स होंगे सम, सॉरी विषम, ठीक है, तो पच्चीस, तो पच्चीस का स्क्वायर करेंगे छह सौ पच्चीस आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट वही वही क्वेश्चन है, पच्चीस विषम संख्या होगा, अगर खाली पच्चीस विषम संख्या को बोले तो एन स्क्वायर रह जाएगा, ठीक, ये स्क्वायर कर देंगे तो आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखिए अब है बीस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग। एक सवाल आता है वर्गों के योग पर भी, ठीक है, इसको भी देख लीजिए, मैं यहाँ देखते हैं, ठीक। तो देखिए वर्गों के योग पर भी क्वेश्चन बनते हैं। पहले तो हमने भी सीरीज देखी थी one plus two plus three four plus plus n तक चला जा रहा था। अब है प्रथम एन स्क्वायर प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग। प्रथम ये एन स्क्वायर कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग कह सकते हैं, ठीक, यानी वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, यानी जितने भी नंबर अभी नेचुरल नंबर्स में पढ़े थे उनका स्क्वायर कर दें और उनका सम कर दें, तो उसको भी जो है आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक। तो प्रथम प्रथम एन स्क्वायर प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, ठीक, प्रथम यहाँ एन स्क्वायर ना पढ़ेंगे आप, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग पढ़ेंगे, ठीक है, यहाँ थोड़ा सा आप सही कर लीजिएगा इसको। तो इसका फॉर्मूला एक ये होता है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको याद रखना है, काफी सारे क्वेश्चन में हेल्प करेगा ये आपकी। N into n plus one, ये फॉर्मूला इतना तो हम पढ़ ही चुके थे लगभग, ठीक है, और इसमें आपको मल्टीप्लाई करनी है टू एन प्लस वन से और डिवाइड बाई सिक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेंगे तो ज़्यादा आसान रहेगा आपके लिए, इसको करना ही पड़ेगा, इसके बिना क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे आप। एस एस एन मतलब होता है सम ऑफ नेचुरल नंबर्स, ठीक, और ये हो गया n into n plus one into two n plus one divide by six. तो sum of first n natural numbers नहीं है ये, sum of first n Sum of square of first and natural numbers, ठीक है, इस तरह से। तो अभी देखिए पहला क्वेश्चन देखते हैं इसका। तो प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, इसका मतलब ये पाँच जैसे छः जा रहा था तो यहाँ एन की जगह कितना है, दस का स्क्वायर, ठीक है। तो प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, शुरुआत के दस की, तो फॉर्मूला वही है, पुट करिए एन की वैल्यू टेन और यहाँ हो गया एन प्लस वन यानी टेन प्लस वन और टू, टू यहाँ रख, रहने दीजिए और ये टेन से multiply plus one divide by six, कुछ भी नहीं है, कैलकुलेशन सिर्फ है इसमें, ठीक है। क्या करेंगे इसमें, कैलकुलेशन कर लीजिएगा आप, ठीक, बस मेथड आपको आना चाहिए, ठीक है ना। ये रखे मैंने नंबर्स, ये लिखे हैं इस तरह से। तो प्रथम दस कौन से हुए, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, इस तरह से। आगे बढ़िए, एक क्वेश्चन पीछे रह गया इसका शायद, ठीक, इसको अभी आते हैं इस क्वेश्चन पर। चलिए पहले इस क्वेश्चन को ही देख लेते हैं। ये देखिए प्र-, प्रथम बीस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग। पहले जैसे प्रथम अभी दस, प्रथम दस तक वर्गों का योग देखा था, आप कि, कितना देखना, प्रथम बीस तक, आगे तक बढ़ गए तो बीस रख दीजिए डायरेक्टली, ट्वेंटी और एन प्लस वन और ये two n plus one divide by six. तो इसका जब आप <clears throat> इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सीधे, ठीक है। कैंसिल आउट ही करना है और मल्टीप्लीकेशन है, ठीक है, और कुछ भी नहीं है इससे ज़्यादा इसमें। दो से काट लीजिए, दो तीन छः, दो नहीं बीस, ठीक। फर्दर आप काट सकते हैं, ठीक है ना, तीन सत्ते इक्कीस, इससे काट लिया। अब बाकी जो बचे हैं दस, सात और इकतालीस, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आप हर बार आपको ऐसे क्वेश्चन नहीं देगा वन से शुरू करके one, one square plus two square plus three square, अब क्वेश्चन चेंज कर देगा। अब सवाल दिया आपको five square plus six square plus seven square plus dot dot करते हुए चले गए। ये आगे अगर यहाँ इस तरह से दिखा रहा है डॉट डॉट करके आगे बढ़ा रहा है, इसका मतलब वो वन के गैप पर ही है, सेम पूरा प्रोसेस आगे तक ऐसे ही बढ़ रहा है, बट यहाँ सब कुछ गायब है, ठीक, टेन स्क्वायर तक। तो एक बात समझ लीजिए, जो पाँच से पहले की संख्या है one square plus two square plus three square plus four square, वो इसमें नहीं दी है इस बार, आपको इनका सम करना है। आप कैसे करेंगे, फॉर्मूला तो हमारे पास वही था, तो यहाँ तो अप्लाई नहीं होगा, वो क्यों नहीं होगा, चलो हम करते हैं, उसी को अप्लाई करेंगे यहाँ। समझो इसको कैसे करते हैं। देखो हमारे पास ये शुरुआत के चार नंबर नहीं थे, ठीक है, हमने यहाँ लिख लिए, ठीक। अब आप क्या करेंगे, देखिए हमें पता है इस वाली सीरीज के लिए पूरा, अगर ये वाली सीरीज होती तो हम, हमें मालूम था कि इसके लिए क्या फॉर्मूला लगाना है, ठीक है ना। तो वन से लेके दस तक आपको क्या फॉर्मूला लगाना था, ये वाला, ठीक है। फॉर्मूला भी एस एन वाला ही लगेगा, n into n plus one plus two n by divide by six, वही लगाया है। और एन की जगह हमने रख दिया पूरा टेन, टेन रख दिया, फिर एन प्लस वन हो गया टेन प्लस वन, और टू एन प्लस वन का मतलब हो गया दो गुणा दस प्लस एक, दो ढाई बीस और एक इक्कीस, डायरेक्टली मैंने लिख दिया यहाँ पर, ठीक है, डिवाइड बाई सिक्स। तो ये किसके लिए है, ये इस पूरे कंप्लीट के लिए। अगर ऐसा हमारे पास होता तो, बट ऐसा नहीं था, हमारे पास ये चार नंबर नहीं थे। चलो हमने इसका निकाल लिया पूरे दस नंबर का। हम क्या करेंगे, इस दस नंबर का जो निकाला है हमने, ठीक, इस, इसका तो नहीं चाहिए हमको, तो सिर्फ इतने का चाहिए। तो आप क्या करोगे, इन चार नंबर्स का जो शुरुआत के चार नंबर है इनका माइनस कर दो इस वाले में से, ठीक है, क्या करना है आपने? जब हमने टोटल का पता है, ये रहा टोटल का इतना, आप इन शुरुआत के चार नंबर का, इन शुरुआत के चार नंबर का जो सम है, जो योग है, इस वाले नंबर्स में से माइनस कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। चलो ऐसा ही करेंगे, क्योंकि फॉर्मूला तो एक ही है ना हमारे पास। तो शुरुआत के चार नंबर कैसे निकालेंगे? यहाँ तक सम किसका है? चार तक का है। तो चार रख लीजिए एन की जगह तो यहाँ पाँच हो जाएगा, दो चौक आठ प्लस एक, नौ हो जाएगा, डिवाइड बाई छः ठीक, आ गया ये। क्या करेंगे आप? दोनों को सॉल्व करेंगे इसको, देखिए, दो दूनी चार, दो तिया छः, तीन तिया नौ, ठीक है, कितना हो गया ये? पाँच पाँच तिया पंद्रह पंद्रह दूनी तीस तीस आ गया। दूसरा इधर भी देख लीजिए, दो तिया छः, दो पंजे दस, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ पचासी। अब इधर आया कितना? तीन सौ पचासी, ये पूरा टेन वाला था, ठीक है, और हमें तो शुरुआत के दस नहीं चाहिए थे, हमें हमें सिर्फ इतना चाहिए था। तो आप इतने वाले को माइनस कर दिए, इतना वाला कितना है? तीस है, इस तीन सौ पचासी में से तीस को माइनस करेंगे तो तीन सौ पचपन आ जाएगा। तो ये सम होगा आपका इसका जो हमें रिक्वायर है, ठीक। चलिए आगे बढ़िए। सेम ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके एग्जाम में। Sum of the given terms, अब दे रखा है ग्यारह स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर प्लस तेरह स्क्वायर, पंद्रह सोलह सत्रह, ऐसे तीस तक चले गए। बट शुरुआत के जो दस नंबर है ना, one square plus two square plus three square plus four square plus ten square, वहां तक का वो नहीं दिया है, ठीक है ना। तो जब अभी जैसे पिछला क्वेश्चन किया था वैसे ही करेंगे। तो जो वन से लेकर तीस तक का पहले निकाल लो, क्योंकि हमें फॉर्मूला तो उसी का पता है ना, ठीक है। जो शुरुआत से लेकर के जो नंबर होते हैं बिल्कुल एक एक के गैप पर चलते हैं, उनका हमें पता है। बट यहाँ तो ब्रेक कर दिया, ग्यारह से शुरू हो रहा है, वन से शुरू होने वाला नहीं है। तो हमको जो वन से शुरू होने वाले का पहले पूरा कंप्लीट निकाल लो, एक से लेकर एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर, पूरा कंप्लीट निकालो पहले। ये रहा उसका पूरा कंप्लीट का तीस इंटू इकतीस, ये ये एन, एन की जगह तीस रखो और एन प्लस वन होगा, तीस प्लस वन इकतीस हो गया, और टू एन प्लस वन यानी दो गुणा तीस प्लस वन यानी साठ प्लस एक इकसठ हो गया, डिवाइड बाई सिक्स। ये तो आ गया एक से लेकर तीस नंबर तक जो वर्ग होंगे उनका, ठीक है, one square plus two square plus three square, ठीक है, प्लस इलेवन स्क्वायर भी इसमें आएगा और कहीं जाकर तीस का स्क्वायर, ये इसका सम था, ठीक। बट हमें किसका चाहिए? हमें तो ग्यारह के बाद का चाहिए, ग्यारह से लेकर तीस का चाहिए। तो वन से लेकर दस तक का इसमें से घटा दो, वन से लेकर दस तक का घटा दो, जैसे पिछले क्वेश्चन में क्या है, तो वन से लेकर दस तक का घटाओगे तो एन क्या मिलेगा हमें यहाँ दस, तो दस रख दीजिए यहाँ, दस से ग्यारह हो जाएगा, और ये दो दूनी दो ढाई बीस और एक इक्कीस, ठीक है, तो वही आएगा तीन सौ पचासी बचा, और इसकी मल्टीप्लाई करोगे इतना आएगा। कैंस-, अब इसमें से क्या करोगे, ये जो कंप्लीट का एक नंबर एक से लेकर तीस तक का है और ये एक से लेकर दस तक का, इसको माइनस कर दोगे तो ये इसको आंसर जो मिलेगा वो ग्यारह से लेकर तीस तक का होगा। समझ नहीं आया हो तो कमेंट करके बताइएगा, ठीक। कुछ भी नहीं है, बस आपको समझाना है मुझे और कुछ नहीं है। देखिए वही क्वेश्चन है, छः से शुरू कर दिया इसने, कहीं से भी शुरू कर दिया, आपको मेथड वही अपनाना है जो भी बताया आपको, ठीक है। आप एक से लेकर के one plus one square plus two square plus three square plus four square plus five square plus six square, one से लेकर ट्वेंटी तक का सम कर दीजिए पहले। तो वन से लेकर ट्वेंटी तक का सम कितना है, ट्वेंटी ले लीजिए एन नंबर, कितना हो गया twenty into twenty one plus forty one. ये सब कैसे आता है मैं बता चुका हूँ आपको, ठीक है, उस फॉर्मूले में पुट किया और कुछ नहीं है।
जो n into n plus one plus two n plus one divide by six में, ठीक है। ये निकाल लिया कंप्लीट हमने और माइनस कितने में कर दिया, देखो यहाँ कितने नंबर कम है, one square plus two square plus three square, three का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो एक से लेकर पाँच तक का सम इसमें से माइनस कर दो, तो यहाँ एन क्या हो गया पाँच, ये वाला, और पाँच और एक छः होते हैं, और ये आगे वही फॉर्मूले में रख रख दी चीज़ों को, कुछ नहीं किया, ठीक है। ये इतना आएगा सॉल्व करके, ये इतना आएगा, और इसमें से घटाएंगे तो अट्ठाईस पंद्रह, इस तरह से। देखो मैंने यहाँ करके भी दिखाया, आप और समझ लो इस चीज़ को। तो ये देखो शुरुआत में आपने क्या किया, वन से लेके one square plus two square plus three square four five six seven eight nine ten eleven twenty तक ये सारे नंबर्स का हमने एक बार कैलकुलेट कर दिया इसी फॉर्मूले से, n into n plus y sorry n into n plus one plus two n plus one divide by six, ये रहा। और हमने फिर बाद में कितने को माइनस कर दिया, माइनस कर दिया किसको, one square plus two square plus four square plus five square. Five square क्यों, फाइव स्क्वायर तक क्यों किया, क्योंकि यहाँ सिक्स स्क्वायर तक तो हमें कैलकुलेट करना है, तो फाइव स्क्वायर तक वाला हम माइनस कर देंगे। देखिए इसी फॉर्मूले में से इसी फॉर्मूले को माइनस कर दिया हमने, ठीक। और ये बात सही कैसे है, देखिए जितना इसमें ये नंबर जोड़े हैं इतने ही माइनस कर दोगे तो ये सीरीज वही रहेगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस पर, ठीक। लॉजिक समझ में आया तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, मुझे लगता है ये इसका लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। चलो वीडियो भी लंबा हो गया और इसमें इतने इतने ही क्वेश्चन रहने देंगे। I think मुझे लगता है अब समझ आ गया होगा कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक। नेक्स्ट वीडियो लेसन में हम जो है Simplification में अभी देखने वाले हैं एक अंडर रूट वाले क्वेश्चन जो आते हैं उनको दिक्कत होती है आपको, उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। Thank you so much.